दोस्तो, Xiaomi ने अपना Note 9 20 तारी को लांच कर दिया है, जो कि Realme के नाजर 10 का पावरफुल अपोनेंट है, उससे बैटर भी था, और अब Redmi Note 9 को देखते हुए, Realme ने भी Redmi Note 9 के अपोस में, अपना एक और भैदरीन फोन Realme 6i लांच कर दिया है, दोस्तो, अब कई सारी कंपनीज हर 2-3 दिन की गैप में, approximately same price पर फोन लांच कर दिती, कस्टमर्स में फ्यलता है, कन्फूजन्स, और क्योंकि Note 9 और 6i दोनों नए फोन है, दोनों कंपनीज कम रेट में इनको जादा से जादा इस स्पेसिफिकेशन किसान मार्केट में देगी, और हमेशा की तरह इस बार भी दोनों में से एक फोन को तो हमें लेना ही है, इस प्रॉब्लम का सबसे बैस सल्यूशन है कि दोनों को आपस में कंपैर कर ले, तो आज की इस वीडियो में हमां ऐसा ही कुछ करने वाले हैं, दोस्तों वीडियो को एंड तक जरूर देगे, क्योंकि वीडियो के एंड तक आप खुद से डिसीजन ले पाएंगी कि आपको कौन सा फोन लेना है, रेडमी लेना है या फिर रियल्मी लेना है, दोस्तों इसका सीधा सा जो कनेक्शन है वो है प्राइस, इस फोन की प्राइस हमेशा 15 या इस से हमेशा जादा होती थी, लेकिन हम जैसे मेडिल कास बंदे जिनका बजट सिर्फ 12 या 13 जार ही होता था वो इन्हें पर्चेस नहीं कर पाते थे, इसलिए ये कंपनीज अपने फोन के लाइट वर्जिन को लॉंच कर रहे हैं, तो चलिए बढ़ते हैं इनके कंपैरिशन के तरफ और देखते हैं इनके लाइट वर्जिन में क्या आवेलेबल है, तो सबसे बिले बात करें, रेड्मी 9 की तो इसमें 6.53 इंच की फुल एचडी प्लस IPS डिस्पेय दिस्पेय दिया गया है, ठीक है, इसका रिजॉलूशन जो है, वो 1080 इंटू, 2340 पिक्सल्स के साथ है, जबकि इसका रिफ्रेश रेट्स 60 हर्ट्स का है, रिजॉलूशन आपको 1080 इंटू 2400 मिल जाता है, बट इसमें रिफ्रेश रेट्स आपको 90 हर्ट्स तक का मिल जाता है, तो बात करें, स्क्रीन की स्मूथनेश की तो वो आपको रिजॉलूशन जाधा बैटर देखने को मिल जाएगी, डिस्प्ले के मामले में, रियल्मी, रेड्मी से जाधा अच्छा है, अब नजर डालने थे इनके रेम और स्टोरेज पर, दोनोई फोन अलग-अलग वेरेंट्स में अविलिपल है, जो इनकी बेस वेरेंट है वो 4GB रेम और 64GB के इंटर्नल मेमोरी के साथ है, बट रियल्मी का जो दूसरा वेरेंट है वो 6GB रेम और 64GB के साथ भी है, वहाई रेड्मी का जो दूसरा वेरेंट है वो 6GB प्लस 608GB के साथ है, बट यहां हम सिर्फ बेस वेरेंट की बात अगर करेंगे तो स्लिम स्लोट अगर हम देखें, तो दोनों ही फोन में आपको डेडिकेटट सिम स्लोट भी मिल जाएंगे, इट मिंस इन में आप दो सिम और एक SD कार्ड यूस कर पाएंगे, दोनों ही फोन में आप 512GB तक मेमोरी को एकस्पांड कर पाएंगे, तो आप देख लेते हैं इनके प्रोसेसर को, तो जब बात प्रोसेसर की हैं, तो Realme 6i ने MediaTek का Helio G90T प्रोसेसर दिया है, जो कि बहुत अच्छा प्रोसेसर माना जाता है, और आप चाहें तो इससे अच्छी खासी गेमिंग भी कर पाएंगे, जे टूडे वर्क प्रफॉर्मेंस भी अच्छी होगी, साथ इसमें आपको 60fps तक PUBG भी खेलने को मिल जाएगा, बट बात करें Note 9 की तो इसमें आपको थोड़ासा डाउंग्रेट प्रोसेसर मिलेगा MediaTek का G85, इस मामले में Realme 6i Note 9 से स्लाइटली बेटर परफॉर्म कर सकता है, खेर अब नज़र डालें इनकी कैमरे पर तो Realme का 48MP का कैमरा प्रामेरी कैमरा, प्लस 8MP का अल्टरा वाइड कैमरा, 2MP का मैक्रो और 2MP का पोट्रेट कैमरा आपको बेक साइड में मिल जाता है, और फ्रेंड में इसमें आपको 16MP का कैमरा मिलता है, बात करें, रेड्मी नोट 9 की तो इसमें आपको Quad Camera सेटप बेक साइड में मिलेगा, 48MP का प्रामेरी, 8MP का अल्टरा वाइड, 2MP का डैथ्थ और 2MP का मैकरो कैमरा मिलेगा, बात करें तो रेड्मी की डिवाइस में कैमरा क्वालिटी हमेशा सही, रेड्मी से थोड़ी बैटर रहती है, तो दोस्तो, अब बात करते हैं इसकी बैटरी की, क्योंकि बैटरी के बिना आपको स्मार्टफोन कुछ भी नहीं, तो रेड्मी ने अपनी जो बैटरी है, वो 4300 mH की दी है, वहीं 30W का Fast Charging सपोर्ट भी दे दिया है, जबकि रेड्मी नोट 9 ने 5020 mH की बैटरी थी है, और यहाँ पर 18W तक का Fast Charger आपको मिलता है, दोस्तो यह तो क्लियर है कि रेड्मी नोट 9 ज़ादा बैटर है, क्योंकि जब बैटरी कम है, तो ऐसी Fast Charging का क्या फायदा, दोस्तो बात करें, प्राइस की तो रेड्मी का Base Variant जो है, वो 12999 जबकि रेड्मी नोट 9 का Base Variant की कीमत जो है, वो 11999 जबकि एक हजार का फर्क है, अब बात आ जाती हैं कि इन दोनों फोन में से बैटर कौन सा है, तो आपको कौन सा लेना चाहिए, तो दोस्तो अगर overall conclusion की हम बात करें, तो आपको बिना टाइम बेस करें, Realme 6i को purchase करी लेना चाहिए, इसमें जो बैटरी है, वही Redmi से कम दी गई, बाकी सारे conclusion में तो यह शायद टकर का निकला या उससे जादा का निकला या बैटर निकला तो Realme 6i और Redmi Note 9 का full comparison आपके सामने अब आप मुझे comment में बताइए कि आप किस phone को purchase करना चाहते हैं, और last तक अगर आपने वीडियो को देखा है, तो वीडियो की information आपको अच्छी लगी या ना लगी, इसे भी comment section में बताइए, वीडियो अच्छी पसंद आ चुकी, तिसे like कर दीजे, खूब सारा दिल से share कर कर दीजे, Instagram पर follow करना स्टाट कर दीजे, चैनल को सब्स्राइब करके notification बल आइकन प्रेस कर दीजे, मिलता हूँ अगली वीडियो में, नए super gadget या नई tips and tricks के साथ में, तब तक लिए, बाइबाई